Friends, welcome back to our YouTube channel JK toppers academy. So कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब जो ठीक होंगे। सो, यहाँ पर आज दो जॉब्स नोटिफिकेशन में इस वीडियो में बात करेंगे। वीडियो को अंत तक देखिएगा, सब कुछ डिटेल में इसी वीडियो में हम बताने वाले हैं। सबसे पहली जो पोस्ट है एसएससी की तरफ से एमटीएस की है और हवलदार की है, ठीक है। एमटीएस में जो वैकेंसी है वो है 4887, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और हवलदार में है 3439, ठीक है। और बीच में आपको एक शॉर्ट ब्रेक देते हैं यहाँ पर कि जो बच्चा ऑनलाइन अर्निंग करना चाहता है वो नीचे दिए गए टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कीजिएगा, वहाँ पर आपको जो है आ, मिल जाएगा नोटिफिकेशन कि आपको क्या पूरा प्रोसीजर क्या-क्या करना है, ठीक है। या अगर टेलीग्राम नहीं है तो प्ले स्टोर से जाके टेलीग्राम डाउनलोड कर लो। अगर टेलीग्राम नहीं डाउनलोड कर सकते तो डायरेक्ट लिंक भी आपको मिल जाएगा, वो भी कर सकते हैं आप रजिस्ट्रेशन, ठीक है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं जो जॉब्स की अपडेट है यहाँ पर, ठीक है। 9000 के अराउंड एमडीएस और हवलदार की यहाँ पर वैकेंसी आ चुकी है, जो कि क्वालिफिकेशन सिंपल आप टेंथ पास होने चाहिए तो आप इसमें फॉर्म जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। इंडिया से कहीं से भी हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, मेल फीमेल जो है वो दोनों अप्लाई कर सकते हैं। एज की बात की जाए तो जो अगर बच्चा एमटीएस में अप्लाई करना चाहता है 18 से 25 उसकी एज होनी चाहिए, ठीक है। अगर हवलदार में अप्लाई करना चाहते हो तो 18 से 27 जो है आपकी एज होनी चाहिए। बाकी जिसकी कैटेगरी है उसको एज रिलैक्सेशन दी जाएगी। और अगर आपको कोई डाउट आ रहा है तो वो आप कमेंट कर सकते हैं। फॉर्म किस तरह से अप्लाई करना है, फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपने हमें व्हाट्सएप मैसेज करना है। व्हाट्सएप मैसेज जो है वो नंबर है eight zero eight two eight seven four one one zero. Only WhatsApp message कीजिएगा, अपने डॉक्यूमेंट्स फीस वगैरह भेज के अपना फॉर्म जो है वो भी भर सकते हैं। और बात कर लेते हैं आप एग्ज़ाम जो है वो कहाँ दे सकते हैं। यहाँ पर जो इनके सेंटर हैं, चंडीगढ़ है, मोहाली है, हमीरपुर, शिमला, जम्मू, सांबा, श्रीनगर, लेह, अमृतसर, बठिंडा, जलंधर, पटियाला, ठीक है। तो इन जगहों पे आप कहीं भी चाहे तो एग्ज़ाम दे सकते हैं। और इसमें सिलेबस की बात जो दी गई है, यहाँ पे आपका सिर्फ एक ही पेपर होने वाला है। एमटीएस या हवलदार का एक ही पेपर होता है, तो वो आपको यहाँ पर टोटल जो है 120 मिनट्स दिए जाते हैं और ये आपका सिलेबस है। इस पे हम जो है क्लासेस भी लेके आएंगे, लेकिन सबसे पहले जो है हम जो कोशिश करेंगे कि पहले आप बच्चों के फॉर्म अप्लाई कर लीजिए, कितने बच्चे हैं जो ये फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं। अब बात करते हैं सेकेंड नोटिफिकेशन की। यहाँ पे देख सकते हैं सेकंड नोटिफिकेशन जो है वो SSC CGL का है, यानी कि कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल का है। ये भी सेकंड नोटिफिकेशन एसएससी की तरफ से निकाली गई है।
इसमें जो पोस्ट हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी सैलरी है, क्या एज है, ये यहाँ पर बताया गया है। डिटेल में बताऊंगी तो वीडियो जो है वो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो इससे अच्छा आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और एज देख लीजिएगा इसमें, ठीक है। इसी तरह से आगे आपको दिया गया है पे लेवल सिक्स का 35,000 से वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड के अंडर आपकी सैलरी रहेगी जो इन पोस्टों में अप्लाई करते हैं। जो ये पोस्टें आपको यहाँ पर दी गई है और ये आपको एज दी गई है, ठीक है। तो इसी तरह से ये आपको सब यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन-कौन सी पोस्टें हैं, ठीक है। अब इसको भी जो है मेल फीमेल जो है वो दोनों अप्लाई कर सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। एज मैंने आपको बता दी है, एज के हिसाब से देख लीजिएगा कि कौन सा फॉर्म जो है किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो, ठीक है। अब यहाँ पर जो आपको qualification दी गई है वो मस्ट भी आप जो है ग्रेजुएट होने चाहिए। एसेंशियल एजुकेशन qualification हर एक पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन है। जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर, जो बच्चा ग्रेजुएशन कर भी रहा है, ठीक है, जिसका फाइनल ईयर है, लास्ट ईयर है, वो भी इसको अप्लाई कर सकता है। जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर्स के लिए बैचलर डिग्री आपकी होनी चाहिए। स्टैटिकल इन्वेस्टिगेटर के लिए भी सेम वही qualification दी गई है। हर एक पोस्ट के लिए जो यहाँ पे लिखा है कि ऑल अदर पोस्ट के लिए बैचलर डिग्री जो है वो आपकी होनी चाहिए, ठीक है। एज आपको यहाँ पर हमने बता दी है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि इसका भी जो सेंटर है वो भी आपका जो सेंटर है जो मैंने आपको पीछे बताया कि आपका एग्ज़ाम जो है यहाँ पे देख सकते हैं चंडीगढ़, मोहाली, हमीरपुर, शिमला, जम्मू, सांबा, श्रीनगर, लेह, अमृतसर, जहाँ आप चाहो वहाँ पर ये इसका एग्ज़ाम हो सकता है, ठीक है, जिन जो इसमें सेंटर दिया गया है। अब यहाँ पे देख सकते हैं टायर वन जो आपका एग्ज़ाम है एक घंटा बीस मिनट आपको दिए जाएंगे इस एग्ज़ाम में। इसमें जो है दो एग्ज़ाम होते हैं, अगर आपका फर्स्ट क्लियर हो जाता है तो फिर आप सेकंड के लिए एलिजिबल हो, अगर फर्स्ट नहीं होता है क्लियर तो सेकंड आप नहीं दे सकते हैं। और ये आपका सेकंड का जो है टायर सेकंड का सिलेबस है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छे से। सो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। Bye bye, have a nice day.